हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसी स्वीट डिश की रेसिपी जो बनाने में भी बहुत आसान है, दस मिनट में बनके तैयार हो जाती है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। आपको मैं अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने दो तीन चम्मच दूध ले लिया है। अब इसमें हम थोड़ी सी केसर के धागे डाल देंगे और इसको मिक्स करके रख देंगे, जिससे कि केसर अच्छा अपना कलर छोड़ देगी। देखिए हमने मिक्स कर दिया। अब इसको हम साइड में रख देते हैं, तब तक हम बाकी की तैयारी करते हैं। अब मैंने एक कढ़ाई ली है, अब इसमें तीन बड़े चम्मच घी डाल देते हैं, तीन टेबल स्पून, और इसको अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। देखिए हमारा घी गर्म हो चुका है। अब इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ले रही हूँ मैं, दस बारह काजू, आठ दस बादाम और दस पंद्रह बीस किशमिश। ऑप्शनल है, आप जो ड्राई फ्रूट्स यूज़ करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। और इनको लो टू मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे, जिससे अच्छे से भुन जाए और अच्छा सा कलर आ जाए इन पर। ड्राई फ्रूट्स ऑप्शनल है, आप डालना चाहें डालिए, वरना स्किप भी कर सकते हैं। इसके बिना भी हमारी रेसिपी बहुत अच्छी बनेगी। देखिए हमारे ड्राई फ्रूट्स भुन चुके हैं और हमारी किशमिश भी फूल के गोल हो गई है। अब इसको हम निकाल लेंगे। ड्राई फ्रूट्स से क्या हमारी रेसिपी देखने में बहुत अच्छी लगेगी, इसलिए देखिए हमने सारे ड्राई फ्रूट्स निकाल लिए हैं। और उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा घी और डालेंगे, दो चम्मच, और इसको गर्म होने देंगे। अब इसमें मैं आधा कप सूजी यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी सूजी यूज़ कर सकते हैं, मोटी या बारीक वाली। और इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करेंगे, जब तक हल्का सा इस पर गोल्डन कलर नहीं आ जाता तब तक हमको इसको रोस्ट करना है। इसको आप लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रोस्ट करें, जिससे क्या अच्छे से भुन भुन जाती है हमारी सूजी। अब हाई फ्लेम पर रोस्ट करेंगे तो क्या वो अच्छे से नहीं भुनेगी। देखिए इस पर हल्का सा कलर आ गया, हमें इस पर हल्का ही कलर लाना है, ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे हम सूजी को। अब इसमें हम एक कप गर्म पानी ऐड कर रहे हैं। मैंने आधा कप सूजी लिया था तो एक कप गर्म पानी, और इसको भी साथ में मिक्स करते जाएंगे। पानी डालते समय गैस का फ्लेम लो कर दीजिए, क्या वरना सूजी उछटेगी तो हाथ जल जलने का वो रहेगा, इसलिए देखिए हमारे पानी भी सोख लिया है सूजी ने। और इसको थोड़ा सा पका लेंगे जब तक हमारी सूजी पानी नहीं सूख जाता सूजी में। देखिए पानी सूख चुका है, सूजी भी हमारी फूल चुकी है। अब इसमें हम आधा कप चीनी डाल देंगे। जितनी आपने सूजी ली है उतनी ही आप चीनी का यूज़ करिए। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप चीनी की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। अब इसको भी इसके साथ मिक्स कर देंगे और घुलने देंगे जब तक हमारी चीनी इसमें अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती तब तक। देखिए हमारी चीनी मेल्ट हो चुकी है। अब इसमें हम जो केसर वाला दूध हमने भिगो के रखा था वो डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें डालिए, वरना आप इसके बिना भी बना सकते हैं। आप फूड कलर भी डाल सकते हैं। अब जो हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके रखे थे वो भी इसमें मिक्स कर देंगे और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं और एक अच्छा सा बढ़िया सा कलर आ जाए हमारे उस पर। इससे कि कलर बहुत अच्छा आएगा हमारे हलवे पे। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। अब इसको चार पाँच मिनट के लिए कुक होने देंगे लो फ्लेम पर, जिससे हमारी सूजी अच्छे से फूल जाए। हमारा फूल गया है। अब इसमें एक चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे अच्छे से। देखिए कितना बढ़िया कलर लग रहा है। आप इस तरीके से इस हलवे की रेसिपी को एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। अब इसमें मैं एक चम्मच घी डाल देती हूँ, जिससे क्या खुशबू आएगी हमारे हलवे में। मेरे को टोटल एक कटोरी घी लग गया है इसको हलवे को बनाने में, जो मैं कटोरी से डाल रही हूँ वही। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऊपर से घी डालने से क्या हलवे में अच्छी सी खुशबू आती है। देखिए हमारा हलवा बन के तैयार हो चुका है, सूजी भी बढ़िया फूल गई है। देखिए कितना बढ़िया कलर दिख रहा है। चलिए अब इसको हम सर्व करते हैं। तो एक कटोरी ले लेते हैं, मैं कटोरी में इसको भर के अच्छे से इसको सर्व करती हूँ। इसको अच्छे से सेट कर लेंगे कटोरी में, जिससे कि देखने में और भी अच्छा लगेगा। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपको कौन सी रेसिपी देखनी है मुझे कमेंट करके ये भी ज़रूर बताइएगा। अब इसको हम एक प्लेट में डाल निकाल लेंगे, ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए कितना बढ़िया हमारा हलवा बन के तैयार हुआ है। इसको kesari halwa कहते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अगर आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करके देखिएगा और अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना बढ़िया टेक्सचर है हमारे हलवे का, है ना। Thank you.